नमस्कार स्वागत आपका प्राइम टीवी में और मैं हूँ आपके साथ प्रियातिवारे शुरुआत करते हैं खबरों की प्रदान मंत्री नरेद मोदी गरीब कल्यार अनयोजना के तहर्ट आज उत्तर प्रदेश की कुछ चुनिंदा उचित मूले दर की दुकानों पर मौजूद लाबारतियों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये बातचीत करेंगे अपर खाद आयुक्त अनिल कुमार दुबे ने बताया है कि प्रदान मंत्री गरीब कल्यार अनयोजना के तहट पाच अगस्त से राशन वित्रर शुरू करने जा रहे हैं और इसी दिन अनमोहत्सव का आयोजन भी किया जाएगा पिये मोदे सिलसिले में वाडसी, गोरकपुर, मुरादाबाद, हमीरपुर, अयोध्याबाराबंकी, शाजहापुर, कौशामबी, आगरा और बहराईश की चैनित उचिस्त दर दुकानों पर उपस्थित लाबार्तियों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये बातचीत क साथी उन्होंने बताया है कि इस सिलसिले में प्रदेश के सभी जलाधिकारियों, राज खाद और आवश्यक वस्तू, निगम के प्रबंध निदेशक, संभागी खाद नियंत्रक और जिलापूर्ती अधिकारियों को आवश्यक निर्देश जारी किये गए हैं तो आपको बता दे कि प्रदान मंत्री नरेंद मोदी गरीब कल्यार अनयोजना के तहत आज उत्तर प्रदेश की कुछ चुनिंदा उचित मूलिदर की दुकानों पर मौजूद लाभारतियों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए बातचीत करेंगे आपको बता दे कि अपर खाद आयोगति अनिलकुमार दुबे ने ये बताया है कि प्रदान मंत्री गरीब कल्यार अनयोजना के तहत पाच अगस्तित से राशन वित्रड शुरू कर रहें और इसे दिर अनमहत्सव का भी आयोजन किया जाएगा वही पियम मोदे इस सिलसिले में वाडसी, गोरकपुर, मुरादाबाद, हमेरपुर, आयोध्या, बाराबंकी, शाजहांपुर, कौशामभी, आग्रो और बहराईच की चैनित उजित दर दुकानों पर उपस्थित लाबार्तियों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये बातचीत करेंगे. साथी साथ इस सिलसिले में प्रदेश के सभी जलाधिकारियों, राजखाद और आवश्यक वस्तु निगम के प्रबंधक, निदेशक, संभागी, खाद नियंतरक और जिलापूर्ती अधिकारियों को आवश्यक निर्देश भी जारी कर दिये गए हैं. 28 अगस्त को राश्पती रामनात कोविन इस विश्विद्याले की आधार शिला रखेंगे. उनके आगमन के मद्दे नजर ही मुख्यमंतरी जरूरी तैयारियों का जायसा लेने वहां जाएंगे. बतादे कि मुख्यमंतरी सुभा मंदिर के हिंदू सेवा श्रम में जनता द हसील के सोन बरसावास सिक्टोर गाउं में बनकर तैयार गुरू गोरकनात विश्विद्याले का भी निरिक्षर करेंगे. बतादे कि राश्पती 28 अगस्त को इस विश्विद्याले का लोकार पड़ करेंगे. वहीं वहां से निकलने के बाद मुख्यमंतरी श्री राम मंद पिर निर्मार के शिलन्यांस के साल पूरे होने पर आयोध्या में आयोजित कारिक्रम में शामिल होने के लिए रवाना हो जाएंगे. तो आपको बता दे कि सुभा दस बजे वहां आयोश विश्विद्याले की भूमी के निरिक्षड के लिए बठट के पिपरी और तरकुला के लिए प्रस्थान करेंगे. साथी साथ सीम वहां से लोटते समय सदर्त हैसिल के सोन बरसा वहां सिक्ट और गाउं में बनकर तयार गुरू गोरकनात विश्विद्याले का भी निरिक्षड करेंगे. राष्टपती अठाइस अगस्त को इस विश्विद्याले का लोकार पड़ करेंगे. आपको बता दे कि सीम यहां से निकलने के बाद श्री राम मंदिन निर्मार के शिलन्यांस के एक साल पूरे होने पर आयोध्या में आयोजित कारिक्रम में शामिल होने के लिए रवाना हो जाएंगे. वहीं पेगासस जासूसी मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी और इस मामले के सुनवाई चीफ जस्टिस एन्वी रमना और जस्टिस सूरेकांत के बेंच करेगी. वश्ट पेगासस मामले की जाच को लेकर संसंद में विपक्ष रोजाना हंगामा कर रहा है. याचिकाओं में सरकारी अजन्सियों द्वारा विशिष्ट नागरिकों, नेताओं और पत्रकारों की इस्राइली स्पाई वेर पेगासस के जरिये कतित जासूसी की खबरों के संबंध म जाच कराने के लिए निर्देश देने का अनुरूत किया गया है. पत्रकारों की ओर से पेश वे वरिश्ट अधिवक्ता कपिल सिब्बन ने अदालत से कहा था कि याचिका के व्यापक असर को देखते हुए इस पर तत्कार सुनवाई की जरूरत है. तो आपको बता दे कि याचिकाओं में सरकारी अजन्सियों द्वारा विशिष्ट नागरी को नेताओं और पत्रकारों के इसराइली स्पाइवेर पेगासस के जरिये कथिद जासूसी की खबरों के संबद में जाच कराने के लिए निर्देश देने का अनुरूत किया गया है वहीं पत्रकारों की ओर से पेश हुए वरिश्ट अधिवक्ता कबिल सिब्बल ने अदालत से कहा था कि याचिका के व्यापक असर को देखते हुए इस पर तत्काल सुनवाई की जरूरत है वहीं राम नगरी आयोध्या में श्री राम जन्म भूमी पर राम मंदिर भूमी पूजन के एक साल पूरे होने से पहले भक्तों के लिए एक बड़ी खुशकबरी है राम भक्तों का इंतजार जल्ड खत्म होने वाला है श्री धालू 2023 से समाप्त होने के पहले भवे मंदिर में राम नला का दर्शन और पूजन अप कर सकेंगे आयोध्या में पूरे राम मंदिर परिसर का निर्मार वर्ष 2025 तक होने की उमीद है मंदिर परिसर में एक संग्राले डिजिटल अभी लेखागर एक शोध केंदर भी बनेगा श्री राम जन्मभूमी तीर्त छेत ट्रस्ट ने इस लक्ष को पाने के लिए निर्मार की समय बर्द कार यूशना बनाई है मैं सुप्रीम कोट के फैसले के बाद राम मंदिर का भव निर्मार का जोर शोर से चल रहा है मंदिर के निर्मार के लिए श्री राम जन्मभूमी तीर्त छेत ट्रस्ट की ओर से चंदा भी एक खटा किया जा रहा है मैं पीम नरेंद मोदी 2023 में मंदिर का उद्खाटन करेंगे हाला कि उसके बाद दर्शन के साथ साथ दूसरे और तीसरे माले का निर्मार जारी रहेगा 2025 तक मंदिर का पूरा स्वरूप हड़ा हो जाएगा और सी खबर पर तमाम जानकारी के लमाज साथ हमारे समयाता गोविन जूट चुके हैं तो गोविन आपसे जना चाहेंगे जिस तरह से राम भक्तों के लिए बड़ी खुश खबरी सामने आई है क्या कुश कहना है जी जिस तरह से मंदिर निर्मार के कारों में तेजी लाई जा रही है उसको देखते हुए राम भक्तों में काफी खुशी है और मुखमंद्री सीदे इस जो निर्मार कार है इसकी मांडिंग कर रहा है समय समय पे वो अधिकारियों को निर्देश दे रहे है इसी क्रम में 11 बजे लगभग वो संभावना जताई जा रही है कि वो अध्या के लिए प्रस्थान करेंगे और वहाँ पे जो निर्मार कार है उसकी समिच्छा करेंगे वहाँ अधिकारियों के साथ बैठन करेंगे आज से तिसान निर्देश भी देंगे तो गोविन जिस तरह से ये बताया चारा है कि 2023 समाप्त होने से पहले भवे राम मंदिर के लिए दर्शन पूजन होने वाला है तो इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है जी मैं आपको बताना चाहता हूँ जानकारी के इंसार 2023 तक मंदिर का निर्मार पूरा हो जाना चाहिए इसके बाद दर्श को जो सधालू है वहाँ वो दर्शन कर सकते हैं इसको लेके सरकार पूरी तरीके से कटीवद्ध है पूरी ततपर्ता से अथकारियों को निर्मार क और राम जी का दर्शन भी कर सकेंगे वाँ शुक्रीया आपका मासा जूरने के लिए गोविन तो आपको बता दे कि सुप्रीम कोट के फैसले के बाद राम मंदर का भव निर्मार का रे जोशोर से चल रहा हूँ और मंदर के निर्मार के लिए श्री राम जन्मभूमी तीर का स्वरूप खड़ा हो जाएगा वहीं बारिश और बार से बंगाल मध्यप्रदेश और राजस्थान बेहाल है सैक्डों लोग बार के चलते जहां तहां फसे हुए हैं तो अनेक लोग वेगर हो गए हास्से की वच्छा से कई लोगों की जान चली गई कई पुल डह गए अलबत्ता सेना सहीत कई संगठन बचाओं में जुटे हुए हैं खुद प्रधान मंत्री नरेंद मोदी मोर्जा समाले हुए हैं बतादे की मंगलवार को मद्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिर्वराज सिंग चोहान से बात करने के बाद बुधवार को उन्होंने बंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी से टेलीफोन पर बात की और हर संभो मदद का भरोसा भी दिलाया है उदर मम्ता बनर जी और शिर्वराज सिंग चोहान ने प्रभावित इलागों का दौरा करके हालातों का जायजा लिया है बंगाल में मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी ने बाड को मानव जनित बताते हुए इसके लिए दामोदर वैली कॉर्पोरेशन यानि की डीवी सी को जिम्मेदार ठहराया है उन्होंने पीम मोदी से उसकी शिकाद भी की है वहीं मम्ता ने कहा है कि राज सरकार को सूचित किये बिना डीवी सी ने पानी छोड़ा है जिसके कारड ऐसा विकट हालात ये पैदा हो चुके है तो मम्ता बनर जी ने डीवी सी को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है वो पूरी तरह से नुकसान पहुँच रही है वही रामपूर में सपा सांसद आजम खान और बेटे अब्दुल्ला आजम की एक बार फिर मुश्किले बढ़ गई है रामपूर की MPMA कोट में शत्रू संपती मामले में आजम खा की जमानथ याज का खारिश हो गई है तो आपको बता दे के एस मामले में साल दोहजार उच्छी का खारिश हो गई है तो आपको बता दे कि इस मामले में साल 2019 में आजमखा पर चौहर युनिवर्सिटी के लिए शत्रू संपती हड़पने का मामला अजीम नगर थाने में दर्श किया गया था और इस मामले में जमानतियाज का अब खारिच कर दी गई है वयालेगर के थाना और कजबा चर्रा के मोहला किला में एक विवाहिता की फासी की फंदे पर शव लटकता मिला है माई के पक्ष ने ससुराल वालों पर दहेच का आरोप लगाते हुए हत्या करने का आरोप लगाया है पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दे और साथी साथ पुलिस इस पूरे मामले की कारवाई में भी जोटे हुई है तो अलीगर से ये खबर आपको बता रहे है जहाँ पर नविवाहिता ने फासी लगा ली और परिजनों ने हत्या की आशंका जता ही है कि ये थाना चर्रा के अंतरगार पिला मोहला में एक शुचना मेरी पुलिस को कि इसे मेदा में आथात्या कर लिए है परिजनों ने इस पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी जिसके बाद सुचना पर पहुची पुलिस ने शफ को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और साथी साथ पुलिस लगातार इस पूरे मामले की जाज़ परताल में जोटे हुई है तो आपको बता दे कि अलीगण में एक नमवयवाहिता ने फासी लगा कर आत्मत्या कर ली और परिजनों ने लगातार हत्या की आशंग का चताई है पर जनों ने इस पूरे घटना की जानकारी पुलिस को दी जिसके बाद सूचना पर पहुची पुलिस ने ततकाल मौके पर पहुची और पुलिस ने शेफ को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया अला कि पुलिस लगातार मामले की जा वैसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है जौनपुर से बड़ी खबर यूवक का शव मिलने से इलाके में हलकम मच गया है बता दे कि बसाई नदी में यूवक का शव मिला है यूवक की हत्या होने की लगातार आशंका चताई जा रही है वही में तक यूवक की अभी तक कोई शिनाक्त नहीं हो पाई है आला कि पुलिस ने शवक को पोस्ट मॉर्टम के लिए भेजी और लगातार पुलिस इस पूरे मामले की जाश परताल में जुटी हुई है जानपुर से इस वक्त की बड़ी ख़वर बता रहे है जहां पर यूवक का शव नदी में मिला है पुलिस ने शवक को कबजे में लेकर पोस्ट मॉर्टम के लिए भेजी और लगातार पुलिस इस पूरे मामले की जाश परताल में जुटी हुई है आपको बता दे की जौनपुर के मीरगन चेत्र के बंधवा बाजार की ये घटना बताई जा रहे है जहां पर यूवक का शव मिलने से पूरे इलाके में हड़कम मचा हुआ है मरसी वीच बड़ी कबर सपा सुप्रीमों अकलेश यादो की साइकल यात्रा अकलेश यादव आज साइकल यात्रा निकालेंगे आज जनेश्वर मिश्वर पार्क तक अकलेश यादो साइकल चलाएंगे पार्टी दफ्तर से जनेश्वर मिश्पार्ट तक साइकल चलाएंगे सुबह दस बजे मीडिया को संबोधित करेंगे तो बड़ी ख़बर इस वक्त की आपको बता रहे जापर सफ़ा सुप्रीमो अकलेश यादव की आज साइकल यात्रा है वहीं आज सुबह दस बजे मीडिया को भी अकलेश यादव संबोधित करेंगे इस वक्ती बड़ी ख़बर आपको बता रहे है जापर सफ़ा सुप्रीमो अकलेश यादव आज साइकल यात्रा निकालने वाले बता दे कि जनेश्वल मिश्रपार्ट तक अकलेश यादव साइकल चलाएंगे ये साइकल यात्रा पार्टी दफ्तर से सुरू होगी और जनेश्वन मिश्रिपार्ट तक ये चलाई जाएगी मैं बड़ी खबर लगना हूँ से उतरप्रदेश पुलिस को 14 नए आई पेस मिले हैं 14 ट्रेनी आई पेस अफसरों को मिली है पहली तैनाती आई पेस संदीब कुमार मीना की मतुरा में तैनाती की गई है वहीं आई पेस कृष्ण कुमार की जासी में तैनाती की गई है आईपेस अभिजीत आर्शंकर को आजमगर की कमार मिलिये तो बड़ी कबर स्वक्त की लखनव से बतारे जहां पर उत्तर प्रदेश पुलिस को 14 नए आईपेस मिले हैं आईपेस अभिजीत आर्शंकर को आजमगर में तैनाती मिलिये तो बड़ी कबर स्वक्त की लखनव से बतारे जहां पर उत्तर प्रदेश पुलिस को 14 नए आईपेस मिले हैं और सी ख़बर पर तमाम जानकारी के लमाता हमाय सामाता शीवा शर्मा जूड़ चुके हैं तो शीवा आप से जाना चाहेंगे किस तरह से जो यूपी में पूलिस को 14 नए IPS मिलें क्या कुछ अपडेट हैं देखे प्रिया ये सभी IPS अफसर 2018 और 2019 पैच के हैं अभी तक ही अपनी जो ट्रेनिंग है वो अलग-अलग जिलों में पूरी कर रहे थे और इनकी जो मूल तैनाती है वो अलग-अलग जिलों में इनको भेजा गया है ताकि वो पुलिस की कारेशायली को पुलिस के वैवार को पुलिस से पुबलिक की डिलिंगों किस तरीके से करते हैं वो इनका एक असल मंत्र जो है वो अब शुरू होगा और इनकी तैनाती ये कहा जाएगा कि सर्कल अफसर के रूप में अलग-अलग जिलों में की जाएगी ताकि वो सर्कल अफसर से सीधे डिरेक्ट ठानों के तैनाती के बाद समालें गें और ये कहा जाएगा कि ये सभी अफसर अपका एक टेने और पूरा करने के बाद जब ये सीनियाइटी पर आते जाएगे तो इनको जिले की कमांड स्वापी जाएगी और तब इनके ऊपर एक बहुत जादा बड़ी जिम्मेदारी होती है बता तैनाती दी गई है तो वहीं IPS कृष्ण कुमार को जासी में तैनाती की गई है तो उनको आजमगड में तैनाती मिली है तो इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं लखनाओ से जहां पर उत्तर प्रदेश पुलिस को 14 नए IPS मिले है 14 च्वेनी IPS अफसरों को पहली तैनाती मि प्राइम टी गई है तो इस वक्त की तमाम बाड़ी खबरों को देखने के लिए देखे रहे हैं प्राइम टीवी प्राइम प्राइम टीवी